उधर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह तीन दिन के लिए जम्मू कश्मीर के दौरे पर हैं। गृह मंत्री ने हेमंत लोहिया हत्या मामले में पुलिस से रिपोर्ट तलब की है। उन्नीस सौ बयानवे बैच के आईपीएस अधिकारी हेमंत लोहिया को अगस्त में डीजीपी जेल के रूप में तैनात किया गया था। हेमंत लोहिया की गला रेत कर हत्या कर दी गई थी। आतंकी संगठन TRF ने कहा है कि एक विशेष दस्ते ने जम्मू के उदयवाला में एक खुफिया ऑपरेशन के तहत पुलिस महानिदेशक एच के लोहिया को अपने कीमती लक्ष्य के तहत मार दिया है। आतंकी संगठन ने आगे कहा, सुरक्षा जाल के बीच जम्मू कश्मीर के दौरे पर गए गृह मंत्री के लिए यह एक छोटा सा तोहफा है। आइए जानते हैं कि आरोपी यासिर अहमद के बारे में, जिसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। तो आरोपी यासिर अहमद अधिकारी के घर घरेलू सहायक के रूप में काम करता था। करीब छह महीने से अधिकारी के यहां सेवा दे रहा था। पुलिस ने आरोपी को पकड़ने के लिए तस्वीर भी जनता के बीच साझा की थी। आरोपी आक्रामक स्वभाव वाला है, पुलिस का ऐसा कहना है। आरोपी की मानसिक स्थिति भी ठीक नहीं थी। यासिर अहमद मूल रूप से रामबन का रहने वाला है। पुलिस ने कई सारे सीसीटीवी फुटेज इकट्ठा किए थे। सीसीटीवी में आरोपी को वारदात के बाद भागते हुए देखा गया था। चलिए बताते हैं TRF का इतिहास। तो TRF के निशाने पर जम्मू कश्मीर के सरपंच और स्थानीय नेता रहे हैं। श्रीनगर के लाल चौक पर सीआरपीएफ पर भी हमला TRF कर चुका है। तो TRF के पीछे लश्कर तैयबा का हाथ माना जाता है। लश्कर ने आईएसआई और दूसरे आतंकी समूहों की मदद से यह संगठन बनाया। इसे नाम दिया गया the resistance front. घाटी में आतंक का दूसरा नाम बन गया the resistance front. Jammu Kashmir से आर्टिकल 370 हटने के बाद यह बनाया गया। 2020 में इसे बीजेपी कार्यकर्ताओं की बेरहमी से कुलगांव में हत्या कर दी थी। लश्कर जैसे आतंकी संगठनों के लिए एक कवर की तरह यह संगठन काम करता है। तो इस संगठन को बनाने की साजिश सरहद पार रची गई।